पेट्रोल और डीजल पर केंद्र के एक्साइज टैक्स घटाने के दो दिन बाद बीजेपी ने वैट नहीं घटाने को लेकर विपक्षी दलों की आलोचना की और तेल की ऊंची कीमतों को लेकर उन पर तुच्छ राजनीति करने का आरोप लगाया। बीजेपी ने कहा है कि विपक्ष पेट्रोल और डीजल की ऊंची कीमतों को लेकर केंद्र पर हमला कर रहा है, लेकिन जब केंद्र सरकार ने उत्पाद शुल्क घटाया तब उन्होंने अपने अपने शासन वाले राज्यों में वैट क्यों नहीं घटाया। चौदह राज्यों ने अब तक वैट में कमी नहीं की है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने दिवाली से एक दिन पहले पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर उत्पाद शुल्क में पांच रुपए और दस रुपए की कटौती की थी। अभी तक बाईस राज्यों ने वैट में कमी की है, जबकि चौदह राज्यों ने अभी तक कोई कटौती नहीं की। इन चौदह राज्यों में राजस्थान, पंजाब, छत्तीसगढ़, दिल्ली, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, अंडमान और निकोबार, ओडिशा, झारखंड, केरल, मेघालय, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना शामिल हैं। बीजेपी प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि पार्टी शासित राज्यों ने केंद्र की तरफ से आम आदमी को दी गई राहत को और ज्यादा बढ़ाने के लिए ईंधन पर वैट घटा दिया, लेकिन कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस और आम आदमी पार्टी जैसी विपक्षी दल शासित राज्यों ने ऐसा नहीं किया। भाटिया आगे कहते हैं कि अगर केंद्र और बीजेपी शासित राज्य लोगों को राहत दे सकते हैं तो फिर कांग्रेस शासित राज्य आखिर क्यों नहीं दे सकते। तो पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों से राहत मिली केंद्र सरकार की तरफ से, लेकिन कई राज्यों में राहत नहीं मिली है। ऐसे में तमाम राज्य के जो लोग हैं वो अब भी परेशान नजर आ रहे हैं, क्योंकि इसमें अब राजनीति बखूबी हो रही है। बीजेपी कांग्रेस पर हमलावर है, विपक्ष पर हमलावर है, तो वहीं विपक्ष केंद्र सरकार पर हमला करता हुआ नजर आ रहा है। विपक्ष ये कह रहा है कि केंद्र सरकार को यह डर है कि कहीं चुनावों में इन्हें हार का सामना ना करना पड़े और इसी वजह से ये पहला कदम केंद्र सरकार ने उठाया है।